जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 8 जनवरी से 14 जनवरी तक की सिंह राशिफल के बारे में, यानी जनवरी माह का दूसरा सप्ताह सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या शुभ योग होने वाले हैं, क्या शुभ पर्व आने वाले हैं, कौन-कौन से ग्रह राशि बदलने वाले हैं और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होने वाला है, जानेंगे सब कुछ विस्तार से इस वीडियो में। बस आपसे छोटा सा निवेदन है, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों, 8 जनवरी से 14 जनवरी 2021 की हम बात कर रहे हैं और ये सप्ताह बेहद खास होने वाला है, क्योंकि इस सप्ताह में बहुत से ऐसे सुंदर ऐसे मुख्य पर्व हैं जो शुरू होने वाले हैं। 9 जनवरी के दिन, शनिवार के दिन, इस वर्ष की पहली एकादशी है जिसको सफला एकादशी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद 13 जनवरी को लोहड़ी का पर्व मनाया जाएगा जो बहुत धूमधाम से मनाई जाती है और इसके साथ ही इस दिन पौष मास की अमावस्या तिथि भी है, जो कि अमावस्या का दिन बेहद खास होता है। और 14 जनवरी मकर संक्रांति का पर्व है। मकर संक्रांति का पर्व है, सूर्य का राशि परिवर्तन है और साथ में गजकेसरी योग भी बन रहा है। पांच पांच ग्रह एक ही राशि में होने वाले हैं। तो ये थी इन मुख्य चीज़ें इस सप्ताह की। अब इन सभी चीज़ों का प्रभाव कैसा होगा आपके ऊपर, तो देखिए सिंह राशि की हम बात कर रहे हैं और चंद्रमा की स्थिति देखें तो चंद्रमा इस सप्ताह में चार भावों में सक्रिय रहेंगे। सिंह राशि वाले लोगों के लिए तीसरे, चौथे, पांचवें और छठे भाव में चंद्रमा सक्रिय रहेंगे और इन्हीं भावों के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन दिखाई देंगे। तो चंद्रमा की स्थिति सप्ताह की शुरुआत में तृतीय भाव में होगी। अब तृतीय भाव जो होता है ये साहस का, पराक्रम का भाव होता है। तो यहाँ सप्ताह की शुरुआत से ही आपके अंदर एक साहस रहेगा हर काम को करने का। ये समय आपको साहसी बना देगा। आप किसी भी तरह का समझौता किसी से भी करने को तैयार बिल्कुल नहीं होंगे, लेकिन किसी भी तरह के झगड़ों से आप बचते हुए ज़रूर नजर आएंगे। किसी तरह के झगड़े में आप नहीं फंसेंगे। आपका वाणी बड़ी अच्छी होगी, संचार कौशल बहुत अच्छा होगा, जिससे आप दूसरों के मामलों को सुलझाने का प्रयास भी करेंगे। लेकिन यहाँ देखिए आप थोड़े मूडी ज़रूर हो सकते हैं, यानी अपनी मर्जी से काम करने वाले। मन है तो काम करेंगे, मन नहीं है तो किसी की नहीं सुनेंगे। इस तरह से आप थोड़े मूडी ज़रूर हो सकते हैं। लेकिन आपके भाई बहनों के साथ आपके संबंध बहुत अच्छे होंगे। और यहाँ एक जो सबसे अच्छी चीज़ है वो है आपके यदि बड़े भाई बहन, छोटे भाई बहन हैं तो उनको इस दौरान उनके कामकाज में या उनकी शिक्षा प्राप्त करें तो शिक्षा में सफलता मिल सकती है।
तो सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बेहद खास हो रही है। अब 9 जनवरी का जो दिन है, इस दिन राशि बदलेंगे चंद्रमा और आपके चौथे भाव में आ जाएंगे। साथ में ये 9 जनवरी का दिन एकादशी का दिन भी है, जो सफला एकादशी के नाम से जाना जाता है। ये एकादशी जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, हर कार्यों में सफलता दिलाने वाली ये एकादशी मानी जाती है। इस दिन भगवान विष्णु उनके स्वरूपों की पूजा अर्चना करने से आपको हर कार्य में सफलता मिलती है। तो इस दिन को आप अपने लिए एक सफल दिन मना सकते हैं। प्रातः उठने के बाद स्नान आदि करके आप व्रत करते हैं तो बहुत अच्छा है। आप इस एकादशी का व्रत करते हैं तो, वरना आप भगवान विष्णु की विधिवत रूप से पूजा अर्चना करें, उनको तुलसी के पत्ते अर्पित करें और विष्णु भगवान विष्णु को नारियल अर्पित करें। उन सफला एकादशी के दिन व्रत की कथा पढ़ें। एकादशी की व्रत कथा पढ़ना बहुत अच्छा होता है। और सबसे बड़ी आप सत्यनारायण की कथा इस दिन कर सकते हैं अपने घर में, जो बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाली आपके लिए साबित हो सकती है। चंद्रमा भी यहाँ आपके चौथे भाव में होंगे। चौथे भाव में चंद्रमा का ये गोचर आपको लाभ कमाने की तरफ आकर्षित करेगा। आप जो भी करेंगे आपका मोटिव होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से अर्न कर सकें। और ये ऐसा भी समय होगा जब आपको प्रसिद्धि मिल सकती है किसी काम की वजह से, आपका नाम हो सकता है, आपकी ख्याति हो सकती है। लेकिन किसी भी तरह की बहसबाजी से बचना होगा आपको। दो लोगों के बीच में आपको किसी भी व्यक्ति के बीच में नहीं बोलना है, विवाद की स्थिति में नहीं पड़ना है और माता की सेहत का ख्याल रखना है। यानी कुछ अच्छी चीज़ें भी आपको यहाँ मिलेंगी, लेकिन माता की सेहत संबंधी परेशानी कुछ हो सकती है और अगर उनको सर्दी खांसी कुछ ऐसी परेशानी है तो उनका आपको ख्याल ज़रूर रखना है। अब चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके पंचम भाव में चले जाएंगे। पंचम भाव जो कि धनु राशि में चले जाएंगे। धनु राशि में चंद्रमा का ये गोचर अच्छा रहेगा। 13 जनवरी का दिन ये अमावस्या का दिन भी है और लोहड़ी का पर्व भी है, तो ये दिन भी बेहद खास है। अमावस्या का दिन कुछ जो पितरों का विसर्जन करने के लिए बहुत अच्छा होता है। भगवान शिव, भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का दिन होता है। मंत्र तंत्र की सिद्धि के लिए, दान पुण्य करने के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिन माना जाता है। इस दिन बहुत से उपाय किए जाते हैं। अमावस्या के दिन अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए उपाय किए जाते हैं। एक तो आप अपने पितरों के निमित्त तर्पण कर सकते हैं और एक नारियल लेकर, जो पूजा का नारियल होता है, उस नारियल को लेकर अपने ऊपर से 7 बार उतार कर आप जल में प्रवाहित कर सकते हैं। इससे जो आपके अंदर की जितनी भी नेगेटिविटी है वो सभी नेगेटिविटी दूर होगी और आपके काम तेज गति से चलेंगे।
चंद्रमा आपके पंचम भाव में भी होंगे, तो ये समय विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा होगा। आप अच्छे से अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएंगे। पारिवारिक जीवन के लिए भी ये समय अच्छा होगा और प्रेम संबंध के लिए भी सबसे उत्तम समय ये कहा जा सकता है, क्योंकि पंचम भाव प्रेम का भाव भी होता है, चंद्रमा भी यहाँ पीड़ित नहीं है। और ये जो समय होगा उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो किसी अकाउंटेंसी के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं या आप किसी आ, सैनिक हैं आप, उन लोगों के लिए भी ये जो समय है काफ़ी काफ़ी अच्छा रहने वाला है। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और मकर राशि में आ जाएंगे। मकर राशि में चंद्रमा का गोचर, एक तो गजकेसरी योग, गजकेसरी योग ये तेरह तेरह चौदह में गजकेसरी योग रहेगा, इसका प्रभाव भी आपके लिए होगा। गजकेसरी योग का मतलब होता है कि आपके लिए धन का प्रवाह ज़्यादा होना, जो आप अपने काम में प्रयास करते हैं उससे धन की आवक बढ़ती है, आपके काम सफल होते हैं। और चौदह जनवरी का दिन सूर्य का राशि परिवर्तन है, सूर्य भी मकर राशि में आएंगे, चंद्रमा भी मकर राशि में है, तो मकर राशि में एक साथ पांच ग्रह होंगे, जिससे पंचग्रही योग बनेगा। और जब पांच पांच ग्रह एक ही साथ बैठे होते हैं तो बड़ा ही शुभ योग ये बन रहा है संक्रांति के दिन। मकर संक्रांति का पर्व बहुत ही खुशियों के साथ आपका बीतेगा और इस दिन आप अपने सामर्थ्य के अनुसार दान पुण्य जरूर करें। इस दिन किया गया दान आपको कई गुना लाभ की प्राप्ति करा सकता है और ये पर्व भी दान पुण्य के लिए ही सबसे उत्तम माना जाता है। खिचड़ी का दान करना, तिल का दान करना, गुड़ का दान करना, वस्त्र का दान करना, अपनी इच्छा के अनुसार आप किसी भी चीज़ का दान कर सकते हैं जो कई गुना फल आपको दे सकता है। बाकी चंद्रमा की स्थिति भी आपके लिए अच्छी होगी, छठे भाव में होंगे और छठे भाव में पांच ग्रह एक साथ इकट्ठे होंगे, तो ये समय आप अपने शत्रुओं पर बेहद हावी रहेंगे। अपने शत्रुओं को आप पछाड़ने का काम करेंगे, आगे बढ़ेंगे आप। अगर कोई स्वास्थ्य संबंधी परेशानी थी तो उस वो भी आपकी यहाँ दूर होती हुई दिखाई देगी। खुद को मजबूत स्थिति में पाएंगे, आपको आत्मिक सुकून की प्राप्ति होगी। प्रेम संबंध अच्छा होगा, साथी के साथ भी अच्छा संबंध रहेगा, आपको अपनी काबिलियत दिखाने का अवसर प्राप्त होगा। तो ये समय बेहद अनुकूल है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।